नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल को हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, जो बिल्कुल मुफ्त है। नमस्कार दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 27 जुलाई 2018 को पड़ने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में। दोस्तों, चंद्र ग्रहण एक अद्भुत आकाशीय घटना है। जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के मध्य आ जाती है तब चंद्र ग्रहण होता है। दोस्तों, 27 जुलाई 2018 को साल का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण पड़ेगा। यह आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को दिन शुक्रवार को लगने वाला है। यह पूर्ण चंद्र ग्रहण है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को पूरी तरह से ढक लेगी। इस दिन पूरे 12 घंटे तक भगवान के दर्शन शुभ नहीं माना जाएगा, इसलिए चंद्र ग्रहण और सूतक काल के दौरान मंदिर के पट बंद रहेंगे। दोस्तों, यह चंद्र ग्रहण उत्तराषाढ़ा और श्रवण नक्षत्र तथा मकर राशि में होगा। जिनका जन्म इन नक्षत्र व राशि या मकर लग्न में हुआ है, उन जातकों के लिए यह कष्टकारी रहेगा। यह ग्रहण मेष, सिंह, वृश्चिक और मीन राशि व लग्न वालों के लिए श्रेष्ठ होगा और वृषभ, कर्क, कन्या व धनु राशि व लग्न वालों के लिए मध्यम फलदायी होगा और मिथुन, तुला, मकर व कुंभ राशि व लग्न वालों के लिए कष्टप्रद होगा। दोस्तों, 27 जुलाई को पड़ने वाला पूर्ण चंद्र ग्रहण का समय 27 जुलाई 2018 रात ग्यारह बजकर चौवन मिनट छब्बीस सेकंड से शुरू होकर ग्रहण का पूर्ण ग्रास 28 जुलाई 2018 रात एक बजकर चौदह सेकंड से लेकर दो बजकर तैंतालीस मिनट ग्यारह सेकंड तक होगा और ग्रहण का समापन 28 जुलाई रात्रि तीन बजकर अड़तालीस मिनट उनसठ सेकंड तक होगा। इस चंद्र ग्रहण की कुल अवधि तीन घंटा चौवन मिनट तैंतीस सेकंड तक होगी। दोस्तों, सूतक काल का प्रारंभ 27 जुलाई को दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट अट्ठाईस सेकंड से लेकर सूतक काल का समापन ग्रहण के साथ ही 28 जुलाई रात तीन बजकर अड़तालीस मिनट और उनसठ सेकंड पर होगा। दोस्तों, 2018 का यह दूसरा चंद्र ग्रहण भारत में पूर्ण रूप से दिखाई देगा। इसके अलावा ये ग्रहण अटलांटिका, Australia, Asia, Africa, Europe, दक्षिण अमेरिका और प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर में दिखाई देगा। दोस्तों, क्योंकि यह Chandra Grahan भारत में पूर्ण रूप से पड़ेगा, इसीलिए सूतक काल और ग्रहण काल के सारे नियम मान्य होंगे। वैसे तो ग्रहण का असर हर राशि पर पड़ता है, लेकिन गर्भवती स्त्री और उनके होने वाले बच्चे के लिए शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए गर्भवती महिलाओं को ज़्यादा सावधानी बरतनी होगी। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, इस विषय में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, या लास्ट में एंड स्क्रीन में देखकर आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करें, लाइक करें और इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अब तक आपने हमारा YouTube channel world best magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।